Good morning students. Welcome in math class. I am Salochna Batra, your maths teacher. In previous class I have taught you three topics. Clear? याद है आपको कि मैंने पिछले साल भी आपको थ्री टॉपिक्स पढ़ाए थे। तो अब मैं फिर हाजिर हूँ मैथ्स पढ़ाने के लिए। So be ready to understand. जो भी मैं काम कराऊंगी प्यारे बच्चों, वो आपने साथ के साथ करना है। अगर आप आगे पीछे हो जाते हो तो आपको समझ नहीं आएगा और काम भी आपके लिए ज़्यादा हो जाएगा। सो, हम स्टार्ट करते हैं eighth class unit first, that is squares and square roots. जैसा कि बच्चों यूनिट का पहला वर्ड है squares. Squares is a plural word, इसका सिंगुलर वर्ड है स्क्वेयर। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि स्क्वेयर आखिर होता क्या है। What is square? First of all we will clear it. What is square? Square क्या होता है? Square is a number, square of a number is the product. कि जो स्क्वेयर है वो एक number, the square of a number, एक नंबर का जो स्क्वेयर होता है इज द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट होती है किस चीज़ की, किस से मिलती है हमें product? Obtained by multiplying the number by itself. अगर हम किसी भी नंबर को खुद उसी से, इटसेल्फ का मतलब खुद उसी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और जो आंसर आता है that is the square of that number. For example, जैसे वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया वन, जो वन आंसर आया this is the square of one, क्योंकि वन को वन से कर रहे हैं। टू को टू से मल्टीप्लाई करो तो आपका आंसर आता है फोर, जो फोर है this will be the square of two, क्योंकि आप टू को मल्टीप्लाई कर रहे हो टू से। इसी तरह थ्री मल्टीप्लाई थ्री आता है नाइन, और जो नाइन है this is the square of three. Four multiply four sixteen, this is the square of four. Five multiply five twenty five, this is the square of five. वैसे भी फाइव मल्टीप्लाई फाइव दो बार है तो आप पावर टू लगाते हो, तीन बार होता है पावर थ्री लगाते हो, ऐसा आपने सिक्स्थ क्लास में सीख लिया था। सो, मैंने यहाँ पर थर्टी तक के स्क्वेयर्स लिखे हैं, थर्टी तक के स्क्वेयर्स लिखे हैं जो आपको लर्न भी करने हैं और इन्हीं के स्क्वेयर्स में से हम आगे फैक्ट्स भी निकालेंगे।
प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको पता है जो वन होता है that is odd number, three होता है this is also odd, five होता है this is also odd, seven होता है this is also odd and so on. अगर हमने वन का स्क्वायर किया था तो आंसर वन आया, वन ओड था तो इसका आंसर भी ओड, थ्री जो ओड नंबर है उसका आंसर आया नाइन स्क्वायर का तो वो भी ओड, फाइव जो है वो ओड नंबर है, जब हमने उसका स्क्वायर किया ट्वेंटी फाइव तो वो भी ओड। कहने का मतलब क्या हुआ, the squares of odd numbers are always odd. तो ये फैक्ट आ गया हमारे पास पहला, परफेक्ट स्क्वायर्स का पहला फैक्ट। इसी तरह अब हम देखते हैं इवन। इवन है two number, four, six, eight, ten. तो टू जो है that was even, that is even, जो उसका आंसर है फोर, ये भी इवन आ रहा है। फोर का स्क्वायर करा सिक्सटीन, फोर खुद अपने आप में इवन है, जो सिक्सटीन आंसर आया वो भी इवन। इसी तरह सिक्स इवन है तो इसका स्क्वायर किया थर्टी सिक्स, ये भी इवन। यानी squares of even numbers are always even. ठीक है प्यारे बच्चों, अब हम इन आंसर्स पे ध्यान से देखते हैं, इन आंसर्स को जो स्क्वेयर्ड नंबर हैं, जैसे वन का स्क्वायर वन आया था, टू का फोर, थ्री का नाइन, तो हम देखते हैं इनके यूनिट्स प्लेस पर कोई खासियत है। यूनिट प्लेस पर आया वन, फोर, नाइन, सिक्स, फाइव, फिर सिक्स, फिर नाइन, फिर फोर, फिर वन, फिर ज़ीरो, फिर वन, फिर फोर, फिर नाइन, फिर सिक्स, फिर फाइव, फिर सिक्स, फिर फाइव, नाइन, फिर फोर, फिर वन। यानी जितने भी स्क्वेयर्ड नंबर हैं प्यारे बच्चों, उनके यूनिट प्लेस पर कहीं पर भी आपका टू नहीं आ रहा। थर्टी तक के हमने स्क्वेयर्स लिख लिए, लेकिन आंसर्स में कहीं पर भी यूनिट प्लेस में टू नहीं आ रहा, यूनिट प्लेस में थ्री नहीं आ रहा, यूनिट प्लेस में कहीं सेवन नहीं आ रहा और ना ही यूनिट प्लेस पर कहीं एट आ रहा है। तो इससे कंक्लूजन क्या निकलता है, the numbers ending with two, three, seven, eight are not perfect squares. जिसके यूनिट प्लेस पर आपको टू मिलेगा, थर्ट थ्री मिलेगा, सेवन मिलेगा, एट मिलेगा, वो परफेक्ट स्क्वेयर्स नहीं होंगे। आप खुद सोच के देखो, नंबर है ट्वेल्व जो टू पे यूनिट प्लेस टू है, twenty two, thirty two, forty two, ये किसी के स्क्वेयर्स नहीं है। इसी तरह थ्री एंडिंग विद थ्री है, thirteen, twenty three, thirty three, forty three, ये किसी के स्क्वेयर्स नहीं है। Seventeen, twenty seven, thirty seven किसी के स्क्वेयर्स नहीं है। Eighteen, twenty eight, thirty eight, forty eight किसी के स्क्वेयर्स नहीं है। तो ये याद रखना है, the numbers ending with two, three, seven, eight are not perfect squares.
उसके बाद आता है a number ending with an odd number of zeros is never a perfect square. अगर नंबर ऑफ जीरोज ओड आती हैं तो वो भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं आता। तो हमने नंबर ऑफ जीरोज वाले तीन नंबर देखे थे, जैसे टेन है, टेन एंडिंग विद ज़ीरो है, तो उसका जब हमने स्क्वायर किया तो टू जीरोज आई हंड्रेड में। ट्वेंटी एंडिंग विद ज़ीरो है, जो इसका स्क्वायर किया तो फोर हंड्रेड आया। थर्टी का स्क्वायर किया तो नाइन हंड्रेड आया। तो प्यारे बच्चों, इसमें जो नंबर ऑफ जीरोज है आंसर्स में दैट आर इवन, कभी ओड जीरोज नहीं आएंगी किसी भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स में, ना तो एक ज़ीरो आएगी, ना तीन ज़ीरो आएंगी, ना पांच जीरोज आएंगी। कभी भी वन ज़ीरो, थ्री ज़ीरो या फाइव जीरोज नहीं आएंगी। जो जीरोज हैं वो इवन नंबर में आएंगी, जीरोज के पेयर बनेंगे। ठीक है, उसके बाद अब हम नेक्स्ट देखते हैं, the difference between the squares of two consecutive natural numbers is equal to their sum. Consecutive का मतलब होता है लगातार। कोई भी दो लगातार कंसेक्टिव नंबर्स उठाओ और उनके स्क्वायर्स का डिफरेंस निकालो। जैसे मैंने एक नंबर लिया फोर, एक नंबर लिया थ्री, लगातार नंबर हैं, कंसेक्टिव हैं। फोर का स्क्वायर मैंने किया सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर्स मैंने किया नाइन। जब मैंने उनका डिफरेंस निकाला तो मेरा आंसर आया सेवन। और फिर मैंने एक अपना दिमाग लगाया, मैंने कहा जो ये सेवन है this is the sum of four plus three, जो दो गिवन नंबर थे अगर हम उन दोनों को ऐड करते हैं वही तो आंसर आया। एक मैंने और करके देखा, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, जब मैंने उनको सब्ट्रैक्ट किया तो थर्टीन, फिर देखा कि सेवन प्लस सिक्स थर्टीन है। तो ये प्रॉपर्टी है एक, the difference between the squares of two consecutive natural numbers is equal to their sum. Next है हमारा परफेक्ट स्क्वायर्स। एक होते हैं स्क्वायर्स, एक होते हैं perfect squares. A given number is called a perfect square और a square number if it is the square of some natural number. जो नेचुरल नंबर होते हैं one two three four counting numbers होते हैं, जो उनके स्क्वायर्स होते हैं उनको हम परफेक्ट स्क्वायर्स बोलते हैं। ठीक है, और दूसरी क्या है परफेक्ट स्क्वायर की definition, if the factors of the given number exist in pairs. अगर कोई बड़ा नंबर हो जो हमें पता ही नहीं है कि वो परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं, हम उसके फैक्टर्स बनाते हैं, अगर वो फैक्टर्स पेयर में आ जाएं तो वो परफेक्ट स्क्वायर होगा, और अगर पेयर में नहीं आएंगे तो वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। आगे एग्जाम्पल बताऊंगी। फिर वो कहता है कि जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स हैं उसके अंदर कभी भी डेसिमल्स वाले इन्वॉल्व नहीं होते और ना ही उसमें कोई फ्रैक्शंस इन्वॉल्व होती हैं, वो सिर्फ परफेक्ट नेचुरल नंबर का जो स्क्वायर्स है वो इन्वॉल्व होते हैं।
अब हम क्लियर करते हैं कि कौन सा नंबर परफेक्ट स्क्वायर है और कौन सा नहीं है। हमारे पास गिवन नंबर है 256। 256 के प्राइम फैक्टर्स बनाने हैं। प्यारे बच्चों, जो सबसे छोटा प्राइम नंबर है वहाँ से हमें स्टार्ट करना होता है और फिर आगे बढ़ते हुए बड़े पे जाना होता है। टू पर अगर कोई नंबर नहीं कटता तो थ्री, थ्री पे नहीं कटता तो फाइव, फाइव पे नहीं कटता तो सेवन। प्राइम नंबर्स की डेफिनेशन आपको आती होगी, the numbers which have only two factors, the number itself and one. Means वो नंबर जो केवल खुद अपनी टेबल पर कटते हों वही प्राइम नंबर होते हैं, उन्हीं को ही लेते हुए हमने यहाँ चलना है। तो two, two fifty six even number था, तो even number is always divisible by two. Two पे किया वन ट्वेंटी एट, फिर एट आ गया, टू पे किया सिक्सटी फोर, फिर फोर आ गया, मीन्स इवन थर्टी टू, फिर टू आ गया इवन सिक्सटीन, फिर टू एट्टी एट, फिर टू फोर, फिर टू वन, लास्ट में वन पे आ गए तो हम रुक गए। We see the factors of two fifty six are in pairs. मैंने इनके पेयर बना दिए दो दो। पेयर का मतलब होता है दो। A pair of shoes, a pair of socks, आपको पता है पेयर का मतलब होता है जिसके अंदर टू आइटम्स हों। तो टू मेंबर्स जो हैं इनमें हमने टू टू का ग्रुप बना दिया तो पूरे बन गए। तो हम लिखेंगे so we will say two fifty six is a perfect square. इसी तरह हमने एक एग्जाम्पल और लिया one fifty four. One fifty four even number है, टू पर डिविजिबल है, सेवेंटी सेवन आ गया, सेवेंटी सेवन सेवन पे गया तो इलेवन आ गया, इलेवन को किया तो वन आया। We notice that the factors are not in pairs, कोई भी फैक्टर पेयर में नहीं है। टू अपने आप में अकेला है, सेवन अपने आप में अकेला है, इलेवन अपने आप में अकेला है, तो कोई भी फैक्टर जो है पेयर में नहीं आया। So we will say one fifty four is not a perfect square. तो आपको पता लग गया कि परफेक्ट स्क्वायर का मतलब है कि पेयर जो फैक्टर्स हैं वो पेयर्स में होने ज़रूरी हैं। अगर पेयर में नहीं है तो वो परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं है। उसके बाद आता है number of non square numbers. Non square numbers के नंबर कितने हैं? कंसेक्यूटिव स्क्वायर नंबर्स, जैसे वन का स्क्वायर वन होता है, टू का फोर, तो वन भी स्क्वायर नंबर है, फोर भी स्क्वायर नंबर है, ये कंसेक्यूटिव है, लगातार है कि वन का वन, टू का फोर। तो वन और फोर के बीच में नंबर कौन कौन से छुट गए थे? टू और थ्री, ठीक है, टू और थ्री मीन्स दो नंबर आए, यहाँ पर टू लिख दिया, तो हम टू को टू वन ज़ार टू लिख सकते हैं। फिर अगले दो स्क्वायर नंबर लिए फोर और नाइन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो फोर और नाइन दो स्क्वायर नंबर ले लिए मैंने कंसेक्यूटिव। ऐसे नहीं है कि नाइन छोड़ के सिक्सटीन डायरेक्ट ले लेंगे, कंसेक्यूटिव के लिए रूल है ये। तो टू का स्क्वायर फोर और थ्री का स्क्वायर नाइन, हमने दो नाइन स्क्वायर नंबर ले लिए और हमने उसके बीच के नंबर देखे कौन से छोटे हैं, फाइव सिक्स सेवन एट। यहाँ पर नंबर जो है फोर नंबर हैं, तो यहाँ लिखा मैंने फोर और फोर को मैं टू मल्टीप्लाई टू लिख सकती हूँ।
इसी तरह नाइन और सिक्सटीन अगले हैं तो इसके बीच में सिक्स नंबर हैं, सिक्स को मैं लिख सकती हूँ टू मल्टीप्लाई थ्री। अगले में सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव में एट, एट को मैं लिख सकती हूँ टू मल्टीप्लाई फोर। मीन्स ये देखो टू की टेबल आ रही है, two one ज़ार two, two to ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट। ठीक है, from this table we conclude that there are two n, जो वन टू थ्री फोर है उसको हमने एन कहा, ये नेचुरल नंबर्स है ना, तो हमने लिखा इसको two n. Two n perfect square numbers between, between लिखा मैंने एन स्क्वायर और n plus one square. N square means n यहाँ पर वन आया और यहाँ पर n plus one means two आया। एन का मतलब एक नंबर और ये अगला नंबर कंसेक्यूटिव, तो दो नंबर हो गए, तो ये स्क्वेयर्स ही तो हैं, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर टू, तो ये फॉर्मूला है हमारा two n perfect square numbers between n square and n plus one square. ये ज़रूर फार्मूला लिखना है जब हमारे सम आएंगे। एक बात और देख लेते हैं, do you know means आपको पता है, सेवन्थ में आप पढ़ के आए हो। The given triplet is Pythagorean, कि कौन सा ट्रिपलेट पाइथागोरियन होता है। If the square of the greatest number is equal to the sum of the squares of other two numbers, तो वो ट्रिपलेट पाइथागोरियन होगा। अगर not equal आएगा तो वो ट्रिपलेट पाइथागोरियन नहीं होगा। तो प्यारे बच्चों, ये सब कुछ आपका इंट्रोडक्-, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था। वर्कशीट जब हम करेंगे तो ये सारी चीज़ें उसमें हम अप्लाई करेंगे, इन्हीं की हेल्प से हमारी वर्कशीट वन हो जाएगी। तो प्यारे बच्चों, इसको बड़े सुंदर तरीके से अपनी नोटबुक में नोट करें। एक बार नोट करने के बाद वीडियो को बराबर चलाएं और कॉपी अपने सामने लेके बैठें तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। So thank you, have a nice day.